जौनपूर के बदलापूर से आ रही है बड़ी खबर अपने ही सरकार में पुलिस के खिलाफ कोतवाली में भाजपाईयों ने दिया धरना दरसल मामला क्या है आईए हम आपको बताते हैं कोतवाली में तैनाथ हरिनाथ भारती वर दरोगा कश्यप सिंग पर भाजपाईयों ने लगाया गाली गलोज देने का और मुबाइल चीनने का आरोपूर सो और साई के खिलाफ करवाई की मांग को लेकर धरने पर बैठे भाजपाई ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि सत्ता प पर से कि जिला द्यक्त साहिदलाल चोधुरी को जिला महामंतरी है उसको जो है यहाँ पुलिस वालों ने वेजित किया है महारा पीचा और उसका मोबाइल चीन दिया है उसके बाद थाने बैठाय हुए है गाली दिये जब कि उसकी कहीं कोई गलती नहीं है वो पड़ोसी ज सब्सक्राइब करता अपनी चक में मकान बना रहा थी उसके पटीदार ने पता नहीं किस बेसिस पे उसका जमीर रुखवाने की क्योशिस की वो पहले अपने बना रहा था इसके बाद जो है पुलिस वहां पहुंची 100 नमबर उसको मार के बंद कर लाई थाने में बंद कर इसके बाद यहां नए नए इस्पेटर जाब आये हैं उन्हों उसको गाली दी का साले को लाकब में डाल दो अगर वो अपने मकान बना रहा है कहीं कोई गल्ती नहीं कोई इस्टे नहीं तो उसको गाली देने या बंद करने कि क्यों आ सकता पड़ी पुलिस को मैं यह जड सब्सक्राइब करना चलेगा करना बैटे यहां जाब आते हैं इजर ही दज़ति करने घंद करते हैं हमारा जीलय महा मंत्री सफिं नचाकत साहबलाल चोधरी जो है उसको आनायास जो है वहां पुर्टा सिद्धा वहां गाली पि我跟你講 करते हैंสथी काली गाली दिये कान गाली है कब तक आप सब के धर्ना चलेगा का इस अधर्ना तब तक चलेगा जब दिया परवाई नहीं हो